Just want to take a moment of yours. अगर अभी तक आपने अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया then you can use the referral code sakshi dot patel one eight one ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सके। वहां पर अमेजिंग कोर्स है related to sociology for UGC NTA NET. बाकी मैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में आ चुकी हूँ, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया, टेलीग्राम हो गया, YouTube as well as Facebook. तो ये कुछ आईडीज है, यहाँ पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर। वहां पर आपको live chat, discussion, free study material, course material, यहां तक कि पीवाईक्यूज वगैरह और अमेजिंग कोर्सेज मिलेंगे देखने के लिए। Thank you so much. What's up everybody, welcome back to my channel BasicallyFelicia. If you're new to my channel then do like, share and subscribe and please press the bell icon so that you will be notified each and every single time I'll be online. आज मैं आपके साथ दो बहुत ही ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कशन करना चाहूंगी, that is Pierre Bourdieu का Doxa as well as Habitus. तो लोगों को ये बहुत डिफिकल्ट लगता है ना, तो इसको थोड़ा आसान बनाते हैं आप लोगों के लिए। Let's get started. सबसे पहले बात करते हैं Doxa के बारे में। नाम जितना अतरंगी है उतना ही सिंपल मीनिंग है इसका। Doxa मतलब होता है पॉपुलर बिलीफ या फिर कॉमन बिलीफ। इंडिया में पॉपुलर बिलीफ या फिर कॉमन बिलीफ क्या है कि जो बच्चा छियानवे परसेंट अपना स्कूल में लाता है वो बहुत इंटेलिजेंट होता है, उसका फ्यूचर हद से ज्यादा ब्राइट है, ठीक है। और जो बच्चा तैंतीस परसेंट अबाउट ला रहा है वो स्टूपिड है, उसका फ्यूचर बहुत डार्क है, आगे चल करके वो कुछ नहीं कर पाएगा। इसी को बोला जाता है Doxa, जो सबसे ज्यादा पॉपुलर बिलीफ रहता है, ठीक है। और भी पॉपुलर बिलीफ इंडिया में क्या है? Love marriages. अगर कोई लव मैरिज करता है तो उसकी जिंदगी तो फिर झंड है, समझ लो, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन लोग क्या करते हैं कि पहले से ही सारा बात फोन में कर ले रहे हैं फिर व्हाटएवर, ठीक है, और फ्यूचर में इनको कोई बात करने का रहेगा नहीं, तो इनका इंटरेस्ट एक दूसरे के साथ खत्म हो गया रहेगा, समथिंग लाइक that. ये इस तरीके की चीजें होती है। अगर कोई लड़की जो है, ठीक है, वो हमेशा जो एज में है ना छोटी होनी चाहिए लड़के से, ये भी एक पॉपुलर बिलीफ है। क्यों एज में छोटी होनी चाहिए? क्योंकि इससे क्या होगा कि ना बैलेंस बना रहता है, एक दूसरे से तू ता करके बात नहीं करेंगे। अगर सेम एज के रहेंगे तो बोलेंगे तू पानी लेके आ, तू खाना लेके आ, समथिंग, तो इसमें लड़ाई हो जाएगी। या फिर दो नौकरी करने वाले लोग सही तरीके से लाइफस्टाइल मेंटेन नहीं कर पाते हैं। ये सब चीज को बोला जाता है Doxa. ये पॉपुलर बिलीफ है, है ना, बिल्कुल पॉपुलर बिलीफ, तो इसको बोला जाता है Doxa. अब देखो, जरूरी नहीं है कि जो छियानवे परसेंट स्कूल में ला रहा है आगे चल के वो बहुत बड़ा रिच पर्सनालिटी बन जाए या फिर उसकी जिंदगी बहुत सक्सेसफुल है। आप अपने दिमाग में चारों ओर नजरें घुमा के देखिए, ओके, I don't know दिमाग में नजरें कैसे घुमा के देखेंगे, लेकिन हाँ अपने आसपास सोच के देखो कि वो कौन से लोग हैं, चाहे वो इंटरनेट पे हो, चाहे वो बॉलीवुड स्टार्स में हो, क्रिकेटर्स में हो, या फिर जो भी जो सबसे अमीर हैं, क्या वो टॉपर्स थे? क्या उनके परसेंट्स बहुत ज्यादा थे अपने स्कूल में या फिर कॉलेज में? तो जवाब होगा नहीं, ठीक है। और जरूरी नहीं है कि जो अपने स्कूल में तैंतीस परसेंट लाता हो वो आगे चल के कुछ ना कर सके। हो सकता है कि उसे म्यूजिक बहुत अच्छी आती हो, या फिर उसे लाइक um, डांस बहुत अच्छा करता हो तो वो आगे चल के सबसे बड़ा कोरियोग्राफर बन गया है। तो सो सिंपल राइट, Doxa आपका गलत भी हो सकता है। This is known as doxa. आगे बात करते हैं Habitus के बारे में। Habitus वो चीज होती है, ठीक है, जो कि आपके अंदर डीपली एनग्रेन्ड है, आपकी हैबिट्स, आपकी स्किल जो कि धीरे धीरे करके आपने डेवलप करी है और इस प्रकार डेवलप कर ली है कि आपको लगता है ये तो मेरे नेचर का पार्ट है। जैसे कि आ, मैं आपको बताऊंगी, आपका जो टेस्ट है, आपको खाना खाना क्या पसंद है, आपको कौन से एक्टर एक्ट्रेस पसंद है, आपका क्लोथिंग स्टाइल, ठीक है, या फिर आप किस तरीके के घर में रहना पसंद करते हो, आपको किस तरीके का मौसम पसंद है, ये सब धीरे धीरे आपने डेवलप किया है। हो सकता है कि आपको वो अच्छा लगने लग गया हो धीरे धीरे। जब आप पैदा किए हुए थे, ठीक है, और आपसे कोई पूछता कि आपको कौन सा स्टाइल पसंद है, तो आपको उस समय नहीं पता था, ठीक है, आपने ये धीरे धीरे डेवलप किया है, ये आपका Habitus होता है। एग्जाम्पल दूंगी मैं आपको एक, जैसे कि आप और आपकी एक फ्रेंड हो, ठीक है, आप एक दूसरे से बहुत डिफरेंट हो, दोनों सिमिलैरिटीज है। हो सकता है कि आपको भी बहुत ज्यादा रॉक म्यूजिक पसंद हो, आपके दोस्त को भी रॉक म्यूजिक पसंद हो, ठीक, लेकिन उनके पेरेंट्स अलग हैं, उनकी लाइफस्टाइल अलग है। हो सकता है कि वो सुबह लेट से सो करके उठते हो, उनको एक्सरसाइज करना बिल्कुल पसंद नहीं है, आप सुबह जल्दी उठते हो, आपको एक्सरसाइज करना बहुत पसंद है, आपको बिजनेस में बहुत इंटरेस्ट है, उनको बिजनेस में इंटरेस्ट नहीं है। तो ये सब क्या है? This is part of your habit. ये धीरे धीरे डेवलप हुआ है, इसको Habitus कहा जाता है। और भी एग्जाम्पल देखते हैं। शुरू में क्या होता था कि जब आपने नया नया स्कूल जाना चालू किया था, आप ये स्कूल है, ओके, आपको रास्ते के बारे में कुछ नहीं पता था, तो आपको समझ में नहीं आता था, ठीक है, कि किस तरीके से जाते हैं। आप बहुत ध्यान से जाते थे स्कूल अपने, चाहे बस से ही जाते हो या फिर किसी भी चीज़ से जाते हो, आप बहुत ध्यान से जाते थे कि हाँ इधर मुड़ना है, इधर मुड़ना है, ऐसे करना है, वैसे करना है, ठीक है। या फिर आपको कोई लेकर के जाता था तो भी आपको समझ में नहीं आता था यार कि स्कूल कैसे जा रहे हैं। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि जब आप एक साल दो साल आने जाने लगते हो सेम स्कूल में, तो आपको पता भी नहीं चलता है और आप स्कूल पहुंच जाते हो automatically, because it become part of your habit. Okay, जैसे कि हम नया नया स्कूटी चलाना सीखे थे तो उसमें क्या होता था कि आ, हमें एक्सेलेटर का भी बहुत ध्यान रखना है, ब्रेक का ध्यान रखना है, बैलेंस बना करके चलना है, एक्सीडेंट नहीं करवाना है, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ें होती थी। थोड़े दिन बाद क्या होता था कि हमें ये सब का दिमाग लगता ही नहीं था, लाइक ऑटोमेटिकली एक बार स्कूटी में बैठे, जिस जहां पर पहुंचना है वहां पर पहुंच जाते थे, इतना ध्यान नहीं देना पड़ रहा है कि यार ब्रेक देख रहे हैं, एक्सेलेटर देख रहे हैं, व्हाटएवर, because वो हमारे हैबिट का पार्ट बन गया। इस चीज को बोला जाता है habitus. Okay, habitus is nothing but your habits, your skills, ठीक है, लेकिन ये डीपली इनग्रेन्ड है, हद से ज्यादा जो आपकी हैबिट बन चुकी है।
उसको Habitus बोला जाता है। तो yeah this is all about it. Thank you so much. अगर आपको कोई भी टॉपिक सोशियोलॉजी का डिफिकल्ट लग रहा हो then you can write down in the comment section. मैं कोशिश कर रही हूँ यार धीरे धीरे एक्टिव होने की। Actually I am super busy, okay, due to a lot of things, तो मैं कोशिश कर रही हूँ। अब मैं प्रॉमिस नहीं कर सकती कि I will be active on YouTube, लेकिन हाँ मैं कोशिश ज़रूर करूँगी कि यार मैं डेली वीडियोस डाल सकूँ। और मैं कोई सीरीज़ मेंटेन नहीं कर पा रही हूँ सच्ची। देखो मैं बहुत कोशिश करी बहुत सारी सीरीज़ मेंटेन करने की यूट्यूब पे, बट मुझसे नहीं हो पा रहा है क्योंकि I am working on YouTube, class plus, Instagram, Telegram, whatever, oh my god, हाँ सोच के भी डर लगता है। तो या इसीलिए जो चीज़ मुझसे हो रही है that is मैं डेली कोई भी डिफिकल्ट टॉपिक्स के ऊपर आपके लिए पाँच छः मिनट का वीडियोस बना दूंगी। एंड येस, जिससे आपको भी थोड़ा शांति मिले ना, because we people are so much busy. इसीलिए इस बात को ध्यान से सुनिए, समझ जाइए, कमेंट सेक्शन में लिखिए कि वो कौन सा नेक्स्ट टॉपिक है जो कि आप चाहते हैं। Support and do like, share and subscribe. Share ज़रूर करना if you are preparing for any sort of examination, write down in the comment section. और अगर पढ़ लिए हो तो नोट ज़रूर बना लेना। Thank you so much and see you bye in the next video. Bye everybody.